Hello everyone, welcome to Muft Study. This is the video for class 8, chapter number 5, Endocrine System, part 3, Test Yourself Solutions. पिछले दो पार्ट्स आप मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ Endocrine System के एक्सप्लेनेशन के, जो कि आपको क्लास एट की प्लेलिस्ट में मिल जाएँगे। बहुत बार बच्चे बच्चे मुझे कमेंट करके पूछते हैं कि मैम इसका पार्ट टू कहाँ है, तो आप प्लीज़ प्लेलिस्ट को एक बार चेक करा करिए, सारे पार्ट्स आपको वहीं पे मिलेंगे। Okay, so this is the part three. इसमें हम जो भी क्वेश्चंस हैं उसको डिस्कस करेंगे। सो, पहला क्वेश्चन हमारा है fill in the blanks with the suitable words. ठीक है, तो जो मोस्ट अप्रोप्रिएट वर्ड्स हैं हमको वो यहाँ पर लिखना है। सबसे पहला क्वेश्चन है chemical coordination among the body organ is carried out by dash. ठीक है, क्वेश्चन को समझिए, जो हमारी बॉडी का केमिकल कोऑर्डिनेशन है वो किससे हो रहा है, तो आपको याद होगा चैप्टर के पहले ही पेज पे हमने डिस्कस किया था chemical coordination and neural control. तो आपको पता है कि केमिकल कोऑर्डिनेशन जो है वो हॉर्मोन्स, जो केमिकल मैसेंजर्स हैं वो कंट्रोल करते हैं। तो हमारी बॉडी में जो भी केमिकल कोऑर्डिनेशन है बॉडी ऑर्गन्स का, वो कौन करता है, उसको हॉर्मोन्स कंट्रोल करता है। So the answer is hormones. Okay, second है hormones are called dash messengers. Hormones को क्या कहा जाता है, सभी बच्चों को ये बात पता है, उनको केमिकल मैसेंजर्स कहा जाता है। थर्ड देखिए, the gland which pour their secretion directly into the blood. ऐसे ग्लैंड्स जो अपना सिक्रीशन डायरेक्ट कहाँ करते हैं, ब्लड में करते हैं, मतलब उनके पास कोई डक्ट्स नहीं होती हैं, कोई ऐसे स्ट्रक्चर्स नहीं होते हैं, कोई कैविटी नहीं होती है जिसमें वो अपना सिक्रीशन पोर कर सके, तो वो अपना सिक्रीशन डायरेक्टली ब्लड में पोर करते हैं। और ऐसे ग्लैंड्स को हम क्या कहते हैं बच्चों, ऐसे ग्लैंड्स को हम कहते हैं Endocrine ग्लैंड। चैप्टर अगर आपने दोनों वीडियोस देखे हैं, पार्ट वन और पार्ट टू, तो टेस्ट योरसेल्फ के सॉल्यूशंस आपके लिए बहुत आसान होंगे और ये चैप्टर आपको लर्न नहीं करना पड़ेगा, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। वीडियो पसंद आए फटाफट वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने दोस्तों के साथ, फैमिली के साथ वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा, पार्ट फोर है, dash is the endocrine parts of pancreas. तो अगर आपको याद होगा जब हमने पेनक्रियाज स्टडी किया था तो वहाँ पे हमने बात करी थी कि जो पेनक्रियाज है उसकी एक खासियत है, और वो खासियत क्या है कि वो हेट्रोक्राइन ग्लैंड है। तो हेट्रोक्राइन ग्लैंड का मतलब क्या है, ऐसे ग्लैंड को हम हेट्रोक्राइन ग्लैंड कहते हैं जो एंडो भी होता है और एक्सोक्राइन भी होता है। तो आपको पता है कि पेनक्रियाज एक्सो भी है, ये डाइजेस्टिव जूसेस सिक्रीट करता है और एंडो भी है, तो ये दोनों का काम करता है। ठीक है, तो इसका ये पूछा जा रहा है क्वेश्चन में कि एंडो के पार्ट को क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस, जो ये सेल्स होती हैं इनकी आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस, ये छोटी-छोटी स्मॉल सेल्स होती हैं जो सिक्रीट करती हैं इंसुलिन एंड ग्लूकागॉन। और ये हम चैप्टर में डिस्कस, डिस्कस कर चुके हैं कि इंसुलिन और ग्लूकागॉन का क्या काम है। ठीक है, वॉइस क्लियर हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताइएगा कि, अ, ऑडियो प्रॉपर है कि नहीं। Fifth part, growth hormone is secreted by dash. तो ग्रोथ हार्मोन कहाँ से सिक्रीट होता है? आपने पढ़ा था पिट्यूटरी ग्लैंड के, अ, जो एंटीरियर पार्ट है, जो उसके तीन लूप्स होते हैं, तो उसके एंटीरियर लूप से ग्रोथ हार्मोन सिक्रीट होता है। Swelling in the neck is caused by the enlargement of dash gland. जो गलों में आपने देखा है स्वेलिंग हो जाती है, जिसको सिंपल गोइटर कहते हैं, तो वो कैसे होता है? जो थायराइड ग्लैंड होता है वो सूज जाता है, तो it is caused by the enlargement of thyroid gland. ठीक है, पार्ट टू की तरफ मूव करते हैं। Give one word for the following chemical regulators that are secreted in a very small amount and influence the functioning of the target hormones. वो केमिकल रेगुलेटर्स जो बहुत छोटी अमाउंट में, क्वांटिटी में सिक्रीट होते हैं और जिस ऑर्गन पे उनको काम करना है वहीं पे अपना काम करते हैं, तो इनको क्या कहते हैं? इनको कहते हैं hormones. Abnormality, uh, abnormality caused in children due to the hyposecretion of thyroid hormone. अगर बच्चों में थायराइड हार्मोन का कम सिक्रीशन होता है, हाइपोसिक्रीशन होता है, तो उससे कौन सी बीमारी होती है? क्रिटिनिज्म होती है। आपने ये चैप्टर में पढ़ा है। क्रिटिनिज्म में क्या प्रॉब्लम होती है कि बच्चों की शारीरिक और दिमागी विकास प्रॉपर नहीं हो पाता है। The pea size gland attached to the base of hypothalamus of the brain. Brain के हाइपोथैलेमस से एक मटर के दाने के जैसा एक स्टॉल्क के ज़रिए एक ग्लैंड जुड़ा हुआ है। उस ग्लैंड को क्या कहते हैं? उस ग्लैंड को कहते हैं master gland, the pituitary gland. Pituitary gland, the master gland, आप जो भी कह सकते हो। उसके बाद emergency hormone secreted by adrenal medulla. ठीक है, इमरजेंसी हार्मोन जो एड्रिनल मेडुला सिक्रीट करता है वो उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है adrenal hormone. The state at which moustaches and beard appears in boys. वो समय जब लड़कों में दाढ़ी मूछें आने लगती हैं उस पीरियड को क्या कहते हैं? एडोलेसेंस कहते हैं। ठीक है, हार्मोन इन फीमेल्स जो एडोलेसेंस के वक्त सिक्रीट होते हैं, तो आपको पता है कि एडोलेसेंस का वो पीरियड है जिस वक्त जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं, चाहे वो बॉयज़ में हो या गर्ल्स में हो, वो पूरी तरह से एक्टिव हो जाते हैं। तो उससे रिलेटेड जो हार्मोन्स है वो सिक्रीट होने लगते हैं। तो बॉयज़ में टेस्टोस्टेरॉन एंड गर्ल, गर्ल्स में एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरॉन। ठीक है, उसके बाद आगे बढ़ते हैं डिफाइन दी स्टम्प पे। तो सबसे पहला है आपका एंडोक्राइन ग्लैंड क्या होता है, इसको समझ चुके हैं आप, एक बार इसकी डेफिनेशन देख लीजिए। ग्लैंड्स विदाउट द डक्ट्स, ऐसे ग्लैंड्स जिसमें डक्ट नहीं है, and which pour their secretion directly into the blood, और जो अपना सिक्रीशन डायरेक्टली कहाँ पोर करते हैं, ब्लड में करते हैं, उनको कहते हैं एंडोक्राइन ग्लैंड्स। उसके बाद आता है केमिकल मैसेंजर्स। तो hormones are called chemical messengers, they are the secretion by endocrine gland which influence only specific organ. तो केमिकल मैसेंजर्स क्या है, हार्मोन्स हैं, ये एंडोक्राइन ग्लैंड के सिक्रीशन होते हैं और ये अपना काम अपने टारगेट ऑर्गन पे ही करते हैं। ये पूरी बॉडी में हमारे सर्कुलेट होते हैं, पूरे ब्लड में सर्कुलेट होते हैं, लेकिन इनको जहाँ अपना काम करना होता है ये अपना काम वहीं करते हैं। ट्रॉपिक हार्मोन्स क्या हैं, the hormone secreted by the anterior lobe of pituitary. Pituitary के तीन लोब होते हैं, तो जो एंटीरियर लोब है वो जो हार्मोन सिक्रीट करता है उसको ट्रॉपिक हार्मोन कहते हैं। और ये हार्मोन क्या करता है, जो दूसरे हार्मोन है जैसे थायराइड है, गोनैड्स है, टेस्टीज, ओवरीज, इन सब के सिक्रीशन को ये कंट्रोल करता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है they regulate the secretion of other other endocrine gland, जो बाकी के एंडोक्राइन ग्लैंड है उनके सिक्रीशन को ये रेगुलेट करता है, कंट्रोल करता है। उसके बाद बात करते हैं स्ट्रेस क्या है। तो ये मेंटल और इमोशनल जो हमें थकान होती है उसको स्ट्रेस कहते हैं, जब हम अंडर प्रेशर होते हैं या जिसको टेंशन कहा जाता है, that is called stress. Puberty क्या है, ये एडोलसेंस की एज, जो एडोलसेंट का पीरियड होता है, आपको पता है कि 11 से 12 के साल में बच्चे एडोलसेंस की एज में आ जाते हैं और 18 से 19 तक के वो एडोलसेंस की एज में रहते हैं। तो इसी का एक छोटा सा समय है जब 11 से 12, 14, 15 साल की एज में बॉयज़ और गर्ल्स, जैसे गर्ल्स का क्या है 11-12 में वो प्यूबर्टी में आ जाती हैं और बॉयज़ 14-15 में आते हैं। तो ये वो समय होता है जब लड़के और लड़कियां दोनों सेक्सुअली मैच्योर हो जाते हैं, उनके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स जो हैं वो वर्क करने लगते हैं। तो प्यूबर्टी वो पर्टिकुलर समय है जिस वक्त हमारे जो सेक्स ऑर्गन्स हैं, रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, वो फंक्शनल हो जाता है, that start working, that starts working, right. उसके बाद एडोलसेंस की बात करी जाए तो 11 साल से लेकर के 11 से 12 में बच्चे एडोलसेंस की एज में आ जाते हैं। चाइल्डहुड के बाद ये एक ऐसा समय है जब लड़के ग्रो होते हैं, आदमी जो मेन के कैरेक्टर्स है वो गेन करना शुरू करते हैं। सेम गर्ल्स के साथ होता है कि वो विमेन के कैरेक्टर्स अटेन करना शुरू करती हैं और 18 से 19 साल तक के ये एज चलती है। फिर 18 से 19 के बाद बच्चे किस स्टेज में आ जाते हैं, अडल्टहुड की एज में आ जाते हैं। तो एडोलसेंस हमने चैप्टर में डिटेल में डिस्कस किया था कि ये ऐसा टाइम पीरियड होता है जिस वक्त बच्चे बड़े भी हो रहे हैं, फिजिकली भी ग्रो ग्रोथ हो रही है, दिमागी तौर पे भी ग्रो हो रहे होते हैं, इमोशनल अनस्टेबिलिटी भी बहुत होती है एंड सेक्सुअली भी मैच्योर हो रहे होते हैं। तो बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस, बहुत सारी उतार चढ़ाव इस पीरियड में बच्चों को फेस करना पड़ते हैं, ठीक है। फिर हम आगे बढ़ते हैं, पार्ट टी पे आ जा, डी पे आ जाते हैं, डिफ्रेंशिएट बिटवीन द फॉलोइंग, ठीक है। तो सबसे पहला है एंडोक्राइन एंड एक्सोक्राइन ग्लैंड। तो मुझे नहीं लगता कि इसमें मुझे कुछ फिर से एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है और ये आप स्क्रीन पे देख सकते हो। रीड कर देती हूँ मैं। एंडोक्राइन ग्लैंड्स डकलेट हो, डक्टलेस होते हैं, सिक्रीशन डायरेक्टली ब्लड में जाता है और इनका सिक्रीशन हार्मोन्स कहलाता है या केमिकल मैसेंजर्स। एक्सोक्राइन ग्लैंड्स डक्ट्स के साथ होते हैं, अपना सिक्रीशन डक्ट में करते हैं एंड इनका सिक्रीशन क्या है, digestive juices and biological catalyst, ठीक है। ये सब हम डिस्कस कर चुके हैं। हाइपर सिक्रीशन एंड हाइपोसिक्रीशन, अगर हाइपो का मतलब होता है कम सिक्रीशन और हाइपर का मतलब होता है ज़्यादा सिक्रीशन। तो अगर थायरोक्साइन हार्मोन कम सिक्रीट होता है तो बच्चों में क्रेटिनिज्म मतलब उनका दिमागी और शारीरिक विकास नहीं होगा, और बड़ों में myxoedema and simple goitre, facial tissues जो होते हैं वो सूज जाते हैं, बॉडी में सूजन आ जाती है मैक्सियोडेमा में। और सिंपल गोइटर में क्या होता है कि थायराइड जो ग्लैंड है वो सूज जाता है, गले में सूजन आ जाती है। हाइपर सिक्रीशन मतलब अगर ये ज़्यादा हो जाता है तो इसके वजह से मेटाबॉलिज्म बहुत आपका इंक्रीज़ होता है, दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है, आ, थकान महसूस होती है, आंखें फूल जाती हैं। तो ये सब सिम्टम्स हैं अगर आपकी बॉडी में थायरोक्साइन हार्मोन बढ़ जाता है। फिर इसके बाद केमिकल कोऑर्डिनेशन, न्यूरल कोऑर्डिनेशन, ये हम पार्ट वन में डिस्कस कर चुके हैं। पूरा बड़ा सा टेबल है, उसी का यहाँ पे छोटी सी डिटेल लिखी हुई है, आप यहाँ से आंसर लिख सकते हैं अपना कि chemical coordination endocrine system involve करता है एंड न्यूरल कोऑर्डिनेशन आपका है नर्वस सिस्टम, जो कि हम चैप्टर नंबर सेवन में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो के बाद मैं chapter number six circulatory system की वीडियोस अपलोड कर दूंगी। कुछ बच्चों की रिक्वेस्ट थी, मुझे थोड़ा सा लेट हो गया, एक्सट्रीमली सॉरी फॉर that. बाकी के जो वीडियोज़ हैं मैं जल्द से जल्द क्लास एट के जितने भी चैप्टर्स हैं उसको कवर अप कर लूँगी। Please keep supporting and keep sharing so that I keep working for you all. आगे बढ़ते हैं, ट्रू फॉल्स पे आ जाते हैं। तो जो स्टेटमेंट गलत है उसको सही करना है। पहला स्टेटमेंट क्या कह रहा है कि पिट्यूटरी ग्लैंड को मास्टर ग्लैंड कहा जाता है क्योंकि ये सबसे बड़ा ग्लैंड है। नहीं, आप याद रखिएगा सबसे बड़ा ग्लैंड कौन सा है, हमने डिस्कस किया था कि जो लार्जेस्ट ग्लैंड है that is the thyroid gland, ठीक है। और पिट्यूटरी तो बहुत छोटा होता है। इसको मास्टर ग्लैंड इसलिए कहते हैं क्योंकि ये बाकी सारे ग्लैंड्स की फंक्शनिंग को कंट्रोल करता है। तो ये स्टेटमेंट फॉल्स हो जाएगा और उसका रीज़न यहाँ पे मैंने नीचे लिख रखा है, you can see that. Second है hormone thyroxine is secreted by the adrenal cortex. नहीं, हार्मोन थायरोक्साइन कौन सिक्रीट करता है, थायराइड ग्लैंड सिक्रीट करता है।
और एड्रिनल ग्लैंड के दो पार्ट्स होते हैं, adrenal cortex and adrenal medulla. Adrenal cortex cortisone hormone secrete करता है एंड जो मेडुला वाला पार्ट है वो एड्रेनलिन हार्मोन सिक्रीट करता है, जिसको इमरजेंसी हार्मोन भी कहते हैं। डी देखिए, deficiency of insulin causes disease, diabetes. Yes, insulin की कमी से डायबिटीज़ मिलिटस हो जाती है, ठीक है। अगर बॉडी में इंसुलिन की कमी होती है so that leads to diabetes mellitus. Puberty is marked by the appearance of secondary sexual characters. No, puberty में क्या होता है, इंटरनली चीज़ें हो रही होती हैं, रिप्रोडक्टिव सिस्टम वर्किंग होने लगेगा, हार्मोन करने लगेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप एडोलसेंस लिखोगे, एडोलसेंस वो पीरियड है जो आपका सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स आने लगते हैं, ठीक है। इमोशनल स्टेबिलिटी एडोलसेंस में नहीं आती है, ये भी स्टेटमेंट फॉल्स है। इमोशनल स्टेबिलिटी जब आप अडल्टहुड में आ जाते हो तब आप इमोशनली स्टेबल होते हो। जो बच्चे अडल्टहुड में होते हैं, आप सभी you all are not emotionally stable. छोटी छोटी बात पे आपको गुस्सा आता है, अपने दोस्तों से लड़ लेते हो, मम्मी पापा से लड़ लेते हो, ठीक है। तो you are not emotionally stable right now, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखिए name the hormone secreted by the following glands. तो थायराइड थायरोक्साइन है, पेनक्रियाज इंसुलिन ग्लूकागॉन है, एड्रिनल कॉर्टेक्स कॉर्टिकॉइड्स या कॉर्टिकल हार्मोन या कॉर्टिसोम हार्मोन, सोन हार्मोन भी आप लिख सकते हो, C O R C O R T I S O N E, posterior pituitary oxytocin and vasopressin. Answer these questions. Name the hormones responsible for each of the following. Converting glycogen into glucose, glucagon. ठीक है। Prepares the body during emergency, adrenaline. Increase the reabsorption of water, vasopressin. Contraction of muscles during the childbirth, oxytocin. ठीक है। Where are adrenal glands located? तो किडनी के ऊपर दोनों तरफ कैप लाइक स्ट्रक्चर्स होता है इसका। What are the effects of hypo activity, ये भी हम बात कर चुके हैं कि अगर ज़्यादा, सॉरी हाइपो मतलब कम, अगर कम हो जाएगा थायराइड का ग्लैंड का हार्मोन थायरोक्साइन तो बच्चों में क्रिटिनिज्म और बड़ों में myxoedema and simple goitre. Name the hormones for the following hormonal disorder. Dwarfism growth hormone के वजह से बौने रह जाते हैं, डायबिटीज़ इंसिपिडस वैसोप्रेसिन हार्मोन के वजह से, सिंपल ग्वाइटर थायरोक्साइन के वजह से, कुशिंग सिंड्रोम कॉर्टिकॉइड्स हार्मोन के वजह से। Why is pituitary gland called the master gland? क्योंकि ये बाकी सबकी फंक्शनिंग को कंट्रोल करता है, because it regulates the functioning of almost all the other glands of the body. What do you mean by secondary sexual characters? तो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स बच्चों वो कैरेक्टर्स हैं जो आपको बॉयज़ को आदमी से रिजेंबल कराते हैं और गर्ल्स को विमेन से। जैसे जब बच्चे, छोटे बच्चे जो होते हैं तो उनके दाढ़ी मूछें ये सारी चीज़ें नहीं होती। तो जब वो लड़के बड़े होने लगते हैं तो उनके शोल्डर ब्रॉड होते हैं, उनकी आवाज़ भारी हो जाती है, चेहरे पे मूछें दाढ़ी आने लगती हैं। तो ये सभी क्या है, सेकेंडरी कैरेक्टर्स हैं। इसी तरह गर्ल्स में क्या होता है कि उनकी जो वेस्ट लाइन है वो पतली हो जाती है, हिप जो रीज़न है वो चौड़ा हो जाता है, ब्रेस्ट उनके इनलार्ज होने लगते हैं, ब्रेस्ट का फॉर्मेशन होने लगता है। तो ये सभी क्या है, आवाज़ कैसी हो जाती है, low pitch voice, low pitch कह रही हूँ, स्वीट वॉइस हो जाती है। तो ये सभी क्या है, ये सभी आपके हैं सेकेंडरी कैरेक्टरिस्टिक, ठीक है। बॉयज़ की वॉइस कैसी होती है, लो पिच्ड होती है, भारी होती है, एंड गर्ल्स की हाई पिच्ड होती है। तो ये सभी क्या है, सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स हैं जो डिफर करते हैं गर्ल्स और बॉयज़ को एक दूसरे से एंड रिजेंबल कराते हैं मैन एंड वुमेन से। उसके बाद आगे देखते हैं कंप्लीट द फॉलोइंग टेबल है। तो पेनक्रियाज का हार्मोन, ये हार्मोन है जो ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करता है। थायराइड थायरोक्साइन जनरल मेटाबॉलिज्म पे वर्क करता है। Pituitary growth hormone essential for normal growth. Pancreas glucagon antagonistic to insulin, insulin का उल्टा काम करता है। अगर कहीं पे कोई चीज़ ना समझ में आए तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उसके लिए छोटे से शॉर्ट्स, शॉर्ट वीडियो बना दूंगी ताकि आपको वो पर्टिकुलर टॉपिक समझ में आ जाए। हार्मोन जाएगा आपका एंडोक्राइन ग्लैंड से, myxoedema hyposecretion of thyroxine, glucagon antagonistic to insulin, growth hormone pituitary से सिक्रीट होता है, कॉर्टिकॉइड क्या करता है, बॉडी में वाटर बैलेंस को मेंटेन करता है। ये वीडियो ऑलमोस्ट ओवर होने वाला है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की तरफ आते हैं। आयोडीन थायरोक्साइन हार्मोन का मेन पार्ट है, ठीक है। यहाँ पे ई मिस हो गया है, आप लोग लगा लेना, ठीक है। उसके बाद डायबिटीज़ मेलिटस किसके वजह से होती है, इंसुलिन के वजह से होती है। इंसिपिडस जो है, डायबिटीज़ इंसिपिडस वो होती है आपका वैसोप्रेसिन के वजह से, ठीक। फिर आगे आते हैं कॉर्टिसोम हार्मोन एड्रेनल कॉर्टेक्स से सिक्रीट होता है, इसको कॉर्टिकल या कॉर्टिकॉइड हार्मोन भी कहते हैं। इमरजेंसी हार्मोन जो किसी भी सिचुएशन के लिए हमको प्रिपेयर करता है वो एड्रेनल मेडुला से सिक्रीट होता है। Increase secretion of thyroxine hormone causes the increase heart beat, ठीक है। अगर ज़्यादा सिक्रीट हो जाता है, क्योंकि बाकी सारे क्या हैं uh, आपके हाइपोसिक्रीशंस हैं। Which one of the following is not true for insulin hormone, तो इसमें से क्या ट्रू नहीं है इंसुलिन हार्मोन के लिए, तो is needed for proper metabolism नहीं, इंड्यूस सेल टू कन्वर्ट नहीं, is responsible for diabetes insipidus, क्योंकि डायबिटीज़ इंसिपिडस वैसोप्रेसिन से होती है। Which of the following is a growth phase in human body, तो इन्फेंसी क्या है, ग्रोथ फेज है, बाकी सारा कोई भी ग्रोथ फेज नहीं है। एडोलेसेंस कब आता है, चाइल्डहुड के बाद और अडल्टहुड से पहले, ठीक है। तो बाकी सारे आपके हो जाएंगे गलत। That's all, thank you everyone for watching the video.
चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक मुझे दें कि आप क्या चेंजेस चाहते हैं और आपकी वीडियो, आपको वीडियोस कैसी लगती हैं, एक्सप्लेनेशन कैसा लगता है। अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को शेयर करें। वेट करें चैप्टर नंबर सिक्स का, उसके जो भी पार्ट्स हैं फटाफट मैं अपलोड करके टेस्ट योरसेल्फ का सोल्यूशन आपको प्रोवाइड कर दूंगी। आ, इसके आ, सारे चैप्टर्स हम कवर कर चुके हैं। अब हमारे सिक्स सेवन एट जो लास्ट के चैप्टर बचे हैं वही बाकी हैं। So circulatory system, nervous system, health and hygiene and food productions, ये चार चैप्टर्स भी as soon as possible I will be uploading on my channel. So keep sharing and keep watching. Thank you everyone.